Hi guys and welcome back to my channel Prachi's Diary. I hope आप सब अच्छे होंगे और अभी चल रही है नवरात्रि, तो आप सभी लोगों को Happy Navratri. और मैं यहाँ पे पैक कर रही हूँ पार्थ का टिफ़िन और बस अभी वो चला जाएगा। फिर इसके बाद क्योंकि जल्दी जल्दी में मैंने बना ली थी उसके लिए भिंडी की सब्ज़ी और पराठा, क्योंकि भिंडी भिंडी की सब्ज़ी थोड़ी सी जल्दी तैयार हो जाती है। और इसके बाद में यहाँ पे मैं बना रही हूँ कुंदरू की सूखी सब्जी। तो यहाँ पे मैंने डाला है सबसे पहले थोड़ी सी मेथी और सौंफ जीरा का जो भुना हुआ पाउडर, वही दो तीन चम्मच के करीब। और बस वही जो मसाले होते हैं, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च लाल मिर्च पाउडर डाल दो और नमक डाल दो। और बस ये है कि इन सब्जियों में थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा चाहिए कंपेयर टू जैसे दूसरी सब्जी होती है, कोई भी बीन्स आलू बना लो, अगर इनमें आप जैसे भिंडी है ये ना डालो तो सब्जी उतनी अच्छी नहीं लगती। और इसके बाद में बस मैंने नमक डाल के रख दिया था, तो कम से कम इसे लग जाएगा पंद्रह से बीस मिनट पकने में आराम से। और जब ये ऑलमोस्ट पक गई है और यहाँ पे मैंने डाला है थोड़ा सा आमचूर पाउडर, इससे क्या है थोड़ी सी खटास आ जाएगी तो सब्ज़ी थोड़ा अच्छी लगती है खाने में। और अभी वही गर्मियों के सीज़न में ये परवल है, कुंदरू है, ये मिलती है। तो बस डेली तो ज़्यादा कर कर के वही है, जब आ, सर्दी वाली सब्ज़ी आती है तो हरी सब्ज़ी, मेथी, पालक तो लगता है कि क्या खाओ। और इस टाइम पे जो गर्मी वाली सब्ज़ी है तो बस अभी धीमे धीमे सीज़न चेंज होगा और फूल वगैरह आते हैं, बट अभी उतना सीज़न नहीं है, अक्टूबर से वही जो है आने लगता है वही फूल गोभी वगैरह। और इसके बाद में ये बस तो मैंने दे दिया जो है टिफ़िन विफिन तैयार करके। और फिर मैं आ गई थी यहाँ पे मंदिर और यहाँ कर ली मैंने दुर्गा जी की पूजा। और फिर उसके बाद देखते हैं अभी भी जो है आ, मतलब बाकी हैं घर के काम थोड़े बहुत। और इसके बाद में यहाँ पे ये है खड़ी जो है धनिया, और मेरे पास अभी धनिया पाउडर ख़त्म हो रहा है तो मैं सोच रही हूँ कि इसको मैं पीस लूँ। तो इस क्योंकि अभी जो है थोड़ी बारिश वगैरह चल रही थी तो हल्की हल्की सी सर्दी थी, सौगी सौगी टाइप का, तो इसलिए बस मैंने इसको हल्का हल्का सा गर्म किया था कि जो भी सर्दी हो वो चली जाए। और फिर इसके बाद इसे पीसेंगे तो थोड़ा अच्छी महीन महीन सी पिस जाएगी। और इसके बाद में बस मैंने पी थी वही चाय वगैरह। और ये मेरे पास कुछ गुलाब की जो फूल थे ना तो उसकी वो जो कली थी वो थी। और ये मैंने जो है स्नेक प्लांट था, तो एक जो जिसमें रेत टाइप की थी तो उसमें मैंने इसको मिट्टी में दबा दिया था, तो यहाँ पे इसकी रूट्स वगैरह है ना वो निकल आई हैं। तो ये ये मैंने मतलब यूट्यूब में ही देखा था कि एक पूरा अगर आपके पास इसकी पत्ती है स्नेक प्लांट की, आप उसे बीच से कट करो और कटे वाला जो हिस्सा होता है उसे इसमें रेत में ही आप जो है इसको दबा दो अच्छे से और पानी वगैरह डालो तो दस पंद्रह दिन में इसमें जो है रूट जर्मिनेट हो जाएंगी। तो ये तो एक तो मेरी में जो हल्की हल्की रूट आ गई, तो अब मैंने जो है शिफ्ट किया है इसको दूसरे वाले इसमें प्लांट में, और इसमें भी काफ़ी रेत है तो अच्छे से जो है रूट्स वगैरह जर्मिनेट हो जाएंगी। और बस तो यही मैंने जो यूट्यूब में ही देखा था, और इसीलिए मैंने जो मेरे पास रोज़ की जो कली थी वो भी मैंने देखा था कि इससे जो है अच्छा सा प्लांट उग आता है। तो ये भी कली तो इतनी ज़्यादा मतलब जो है ना अंदर के सीड क्योंकि बिल्कुल कच्चे हैं तो मुझे लगता नहीं है कि इससे जो है गुलाब का पेड़ बन पाएगा, बट चलो देखते हैं क्या है।
और बस यहाँ पे हो गया मेरा गमले वाला काम ख़त्म। फिर जो मैंने ये धनिया पाउडर मुझे पीसना है, ये मैं देख रही थी, मुझे लगता है अभी क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है तो अभी उतना अच्छे से पिस नहीं रहा है। शायद इसको आधा आधा करके जो है पीसूँगी ना तब अच्छे से ये जो है धनिया पाउडर बन पाएगा। तो अभी जाएंगे दीपावली में तो हल्दी पाउडर और ये धनिया पाउडर ये कम से कम एक एक किलो फिर ले आएंगे पिसवा के, तो आराम से जो है चल जाएगा। मैं ज़्यादा करके पैकेट वाला ये धनिया हो, धनिया पाउडर हो या हल्दी पाउडर मैं यूज़ नहीं करती, कोशिश करती हूँ कि जो सामने से पिसवा के ले आओ वो है। तो बाकी कुछ तो वही है कि मसाले वगैरह सारे मार्केट से आते हैं, बट ये जो डेली का है जो सामने सामने, तो क्योंकि ये धनिया में बोलते हैं बहुत मिलावट होती है, धनिया हो गई, हल्दी में इतना कलर मिला देंगे, और बस लाल मिर्च बचती है, कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि उसमें जो है कलर इतना ज़्यादा होता है। तो बस यही। और इसके बाद मुझे पीसना है गरम मसाला, तो ये तो मेरी अभी जो अच्छी तरह पिस नहीं रही है। तो बस ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe ज़रूर करना, और कमेंट के थ्रू आप ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.